हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको बैटल रॉयल ये 2000 की एक्शन थ्रीलर ड्रामा मुवी एक्स्पायर्ड करने वाला हूँ 42 नाइन्थ ग्रेड के स्टुडेंट्स को एक डेजर्टेड आइलेंड पर ले जाया जाता है वहाँ पर अगर उन्हें जिना है तो एक दुसरे को मार डालना है यही आज के मुवी के हमारी स्टोरी है इस मुवी से बहुत सारे गेम्स और मुवी भी इंस्पायर्ड है यह एक जापनिस मुवी है जिसके IMDb rating 7.6 और Rotan Tomatoes पर इसे 88% है तो चले इस मुवी को इसमें गरना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें कुछ information दी जाती है सधी स्टार्ट होए और 15% unemployment की वज़े से 10 लाग लोग के जॉब चले गए 8 लाग बच्चों ने स्कूल छोड़ दी उसे वज़े से बहुत जादा क्राइम बढ़ गया बड़े लोग बच्चों से डरने लगके उसलिए उन्होंने एक एक पास किया जिसका नाम है BR Act यानि की Battle Royal Act इस Act के according गवर्मेंट किसी भी स्कूल को चूज कर सकती है उसमें से एक लास को चूज करकर वो लड़ाई करवाने वाले है इसके बाद मूवी के फर्स सीन में हम देखते है कि जो लड़ की Battle Royal में जीती थी उसे बहुत बड़ी मीडिया कवरेज मिल रही है एक खून से रत्पद है और इसे चेहरे पर एक विशियस स्माइल है हमारी फिर मूवी की स्टोरी हमारे में क्यारेटर जिसका नाम है नानाहरा ये बदाना स्टार्ट करता है ये कहता है कि जब मैं 4th grade में था तो मेरी मदर मुझे छोड़ कर चली कई उसके 7th grade के 1st day पर जब वो घर पर आया तब उसके फादर ने खुद कुशी कर ली थी उसके बाद उसे पता नहीं था कि उसे घरना क्या है इसके बाद नेकसिन में हमें टीचर देखते है जिनका नाम है कवाडा एक लासरूम से जब बाहर निकलते तो एक लड़का इनके पेर पर चाकू मार देता है चाकू मारने वाले लड़के का नाम नोबू था नोबू के हाद से चाकू गिर गया था अगर एक चाकू कवाडा को मिल जाता तो नोबू ट्रवल में आता तो उसकी फ्रेंड जिसका नाम था नोरिको उसने चाकू उठा लिया और छुपा दिया उसके बाद वो टीचर स्कूल छोड़कर चले गए स्कूल के सब बच्चो की लाइफ नॉर्मल से चल रहे थी एक दिन वो ट्रीप पर जा रहे थे इस ट्रीप पर हम देख सकते हैं कि नोरिको नानाहरा के पास आती है उसने नानाहरा के लिए कुछ कूकिस बेक की थी वो उससे दे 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 दिये एक्च्वल में नोरिको को नानाहरा पर ख्रेश है इनके बास कैमेरा है तो नानाहरा, नोबू, नोरी को ये सब पिक्चर लेते हैं कुछ समय बात हम डारेक्ली देख सकते हैं इस बस के सब बच्चे ड्रग ठोकर बेहोश पड़े हुए है इनने एक deserted island पर ले जाया जाता है और classroom में रखा जाता है ये सब होश में आते हैं तो directly इसी classroom में है ये जब आसपास देखते हैं तो इनकी classroom में और भी दो अलग बच्चे हैं थोड़ी देर में helicopter आते हैं और वहाँ से कवाड़ा उतर थे कवाड़ा वही teacher है जिसको नोबु ने पेर पर चाखु मारा था कवाड़ा classroom में आकर गहते हैं कि मैं फिर से अब तुम्हारी classroom का इंचाज बन चुका हूँ दो नए बच्चे यहाँ पर हैं तो कवाड़ा कहते हैं कि ये दोनो transfer students है इनसे तुम सही से पेशाना यहाँ पर जब वो नोबु को देखते हैं तो उसके पास जाकर उसे गहते हैं कि तुमने मुझे बहुत ही hurt कर दिया था तुम्हें उसके बाद school छोड़ दिनी चाहिए थे कवाड़ा फिर board पर BR act लिखते हैं यहाँ चल कह रहा है यह students को समझ में नहीं आता कवाड़ा कहते हैं कि तुम लोग adults का respect नहीं करते हैं इसलिए तुम्हारे लिए ही especially यह rule बनवाया गया है सुद्रन जब उपने teacher के बारे में पुछते हैं तो कवाड़ा डिरेक्ली उनके teacher की लाश ही यहाँ बढ़ राता है सब बच्चे बहुत ही डर जाते हैं लासरूम में फिर screen लाया जाता है जहाँ पर anchor lady इस game के सब rules बताने वाली है वीडियो जड़ा से start होती है और एक लड़की बाते करी होती है कवाड़ा चाको लेकर directly उसके सर में डाल देता है वो बोलता है कि मैंने सब लोग को शान बैटने के लिए कहा था सब लोग और भी डर जाते हैं सब भागने की कोशिश करते हैं पर उनके आसपास soldiers है तो कही भी भाग नहीं सकते हैं इसके बाद वीडियो फिर से play होती है और हमें game के बार में पता चलता है यह सब लोग एक deserted island पर हैं जिसका radius 10 km का है इनको एक दूसरे को मार डालना है इनके पूरे class में एक ही बच्चा जिन्दा रहेगा अगर इन बच्चों ने team बना ली और decide किया कि वो एक दूसरे को नहीं मारेंगे तब government officials इन सब लोग को मार देंगे इन सब के गले में एक device है जो government activate करकर उसे blast कर सकती है इस तरह से PUBG में zone होता है उसे तरह से इस game में भी danger zone रहने वाले है अगर कोई danger zone में रहा तबी भी उसके neck का device explode हो जाएगा नोबू को यह सब सही नहीं लगता और वो out of control हो जाता है कवाड़ा गुस्य में उसका neck का device activate कर देते है वो उसे निकालने की बहुत कोशिश करता है पर इडिवाइस explode होकर वो मर जाता है नाना हरा उसका best friend है और उसे help करने की कोशिश करना चाता था पर वो कुछ भी करने पाया सब लोग अब बहुती डरे हुए है फिर इसे video play होती है इन सब students के पास सिर्फ तीन दिन है इस game को complete करने के लिए अगर वो नहीं कर पाया तो फिर भी सब लोग को मार दिया जाएगा इन्हें एक back दी जाएगी जिसमें उनके लिए life supply और एक weapon रहेगा weapon भी अलग-अलग होंगे क्योंकि life में हर एक को अलग-अलग opportunities मिलती है ये world fair नहीं है कवाड़ा कहता है कि life एक survival का game है अब तुमें जानना है क्या तुम survive कर सकते हो सब लोग अपने अपने backs लेकर एक एक करके वहाँ से भागते है नाना हरा जब classroom से जाता है तो बाहर नोरिको के लिए वो wait करने वाला है बाहर आकर एक लड़की को देखता है तब उसके neck में एक arrow है अल्रेडी ये game स्टार्ट हो चुका है arrow वाला लड़का नाना हरा को भी मारने वाला था तब ही नोरिको आती है और ये दोनों वहाँ से भाग जाते है इस arrow वाले का friend भी बाहर आया वो अपने friend को नहीं मारना चाता था पर खुद के protection के लिए उसने उसको मार डाला खुद के survival के लिए एक second में दोस्त दुश्मन बन चुके है नाना हरा और नोरिको भागते भागते समुनर के पास एक cave में छुप जाते है नोरिको के पास बाइनकुलर से और नाना हरे के पास एक shield इन weapon से वो किसी को भी hurt नहीं कर सकते नाना हरा नोरिको से कहता है कि हमारे friends के साथ हम रह सकते है उस तरीके से हम safe रहेंगे नोरिको कहती ही कि नहीं मैं किसी पर भी trust नहीं कर सकती है हमें एक flashback दिखा जाता है जिसमें नोरिको को कुछ लड़किया बहुत ही चीड़ा रही थी इसका reason क्या था ये movie में आगे हमें पता चलेगा नाना हरा को अपने friend नोबू के लिए बहुत बुरा लगता है नाना हरा और नोबू ये दोनो roommates थे एक flashback में हम देखते है कि नोबू नाना हरा से बुझता है क्लास रूम में या तुम्हें कोई लड़की पसन है इन्वाइट किया था नाना हरा कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो खुद आना चाहता था वो खुद अपने आपको दोशी मानता है वो कहता है मुझे उससे protect करना चाहिए था वो नोरिको को promise करता है कुछ भी हो जाए लास्तर में तुम्हें protect करूँगा इसके बाद नेकसिन में हम transfer student जिसका राह में किरियामा इसको देखते है कुछ बच्चों ने कुछ बच्चों ने team बना ली है और मिलकर सब लोग को मार रहे है इन्होंने किरियामा को भी पकड़ लिया है इनके बास machine gun, hand grenades इस तरह के खतरना खतिया है ये किरियामा को मारने वाले थे तभी इसने उनसे machine gun चेंड ली और सब पूरे group को मार डाला ये हमारा बहुत ही dangerous character है इसके next scene में एक couple हम देख सकते है किसी को मारना इन्हें पसंद नहीं है तो गेम वो खेलना नहीं चाहते है इन्हें लगता है कि इनके पास कोई भी option नहीं है तो इस suicide करना चूज करते है एक clip से वो jump करते है इसके बाद हमारा और एक main character Mitsuko को हम देखते है Mitsuko को एक cottage में एक लड़की मिलती है इस लड़की को लगता है कि Mitsuko उसकी friend है यह दोनों मिलकर एक दूसरे को support कर सकते है इस लड़की का weapon Taser है यह Taser हो जब Mitsuko को दिखाती है तो इसी Taser से Mitsuko उसे shock देना चाहती है यह लड़की जब भागने लग जाती है तो Mitsuko को एक सिकल से उसका गला चीर देती है इसके बाद सुबह आती है कौन-कौन मर चुका है इसकी announcement कवाड़ा करता है इस island के danger zone भी सबको अब पता चलते है नोरीको और नानहरा यह danger zone में आ सकते थे तो यह दोनों आगे चलने लगते है आगे चलते चलते नानहरा को उसका एक friend दिखता है उसका weapon X है नानहरा इस लड़के को जानता है और इसे नहीं मारना चाता है पर यह लड़का सुनता नहीं यह directly नानहरा पर attack कर देता है यह ज़रा hill जैसी जगा भरी थे जब यह वहाँ से roll hook कर नीचे गिरते है तब जो नानहरा को मारने वाला था यह खुद injure हो जाता है यह खतम नहीं हुआ तब यह नानहरा को और एक topper लड़का मारना चाता है यह गहता है कि top college में सिर्फ मैं ही जाने वाला हूँ इस topper के बास gun है और उने मारने वाला था तब ही इने जान बचा लेता है जान हमारा और एक main character है जान भी एक transfer student है जिसने गेम जॉइन किया है जान नोरी को और नानहरा को नहीं मारने वाला अचानाक से नानहरा को दो लेडिकों की आवाज आती है ये लेडिका मांटन पर खड़ी होकर कह रही होती है कि इन्हें fight नहीं करने है ये मिलकर team बना सकते है ये दोनों नानहरा की friends है नानहरा इसे पेचान लेता है तो उसे आवाज देता है जान उसे रोक लेता है कहता है कि ये दोनों अब बहुत ही danger में है अगर तुम उनके पास जाओगे तुम भी मर जाओगे नानहरा जान पर चीर जाता है वो कहता है कि तुम मेरी help क्यों कर रहे हो जान कहता है कि इस तरह से तुम कुछ decision लोगे तो जल्दी मर जाओगे अगर तुम ये game नहीं खेलना चाते तुमारे पास एक ही best option है जाओ और suicide कर डालो इनकी conversation चल रही थी तभी उन दोनों लड़कियों को किरियामा जाकर मार डालता है जान कहता है ये जल्दी से यहां से हम भाग चलते है वरना वो हमारे पास भी आ जाएगा इसके बात हम देखते हैं कि Mitsuko के पास एक लड़की आती है उस लड़की का एक boyfriend था जिसको Mitsuko ने पटा लिया था Mitsuko ने जिस लड़की को कल रात मारा था वो इस लड़की की friend ही थी इस लड़की के पास gun है फिर भी Mitsuko से लड़ती है और उसी गन से उसे मार डालती है इसके बाद next scene में हम देखते है कि नोरी कोको ज़रा चोट आ गई थी चोट की वज़े से उसके तबियत खराब हो रही है इसलेंड में एक घर वो देखते है और घर के पास पहुचते है जॉन अल्रेडी वहा है इस घर में कुछ मेडिसिन्स वगरा थी जो नोरी कोको देता है वो अब ज़रा रेजट करती है next scene में हम कुछ लड़के देखते है उन्होंने इस आइलेंड पर एक कॉम्पिटर ढून लिया है इसमें से एक hacker है इनकी गले की device को deactivate करकर इनकी खिलाफ वो revolution करना चाता है hacker के ancestors ने भी revolution में part लिया था ये act वो गलत समझता है तो इसके खिलाफ कुछ करना चाता है उसे पदा जल चुका है उसके नेक के device में एक microphone है जिससे सब बाते कवाड़ा और उसकी team सुन सकते है वो screen पर कुछ चीज़े type करता है और ये सब चीज़े अपने friends को लाने के लिए कहता है इन सब चीज़ों से वो bomb बनाने वाला है इसके बाद एक लड़की कॉम देखते है जिसका नाम है चिकसुआ चिकसुआ को fitness अचा लगता है तो इस island पर भी वो run करती है जलती से उससे एरो चिकसुआ थोड़ी सी इंज़ोर होती है ये दोनों fight करते है और चिकसुआ उसे मार डालती है ये दोनों fight कर रहे थे तभी वहाँ meansukwo के पास अब गन है चिकसुआ वहाँ से जल्दी से भागती है वर फिर भी उसे गोली लग जाती है एक जगा पर जाकर वो मर रही है तब ही उसका फ्रेंड उसे मिल जाता है इसका नाम हिरो की वो हिरो की को पसंद करती थी हिरो की उसे सहारा देता है और उसके आम्स में ही वो मर जाती है इसके बाद हम फिर से नोरी को नानाहरा और जॉन को देखते है नोरी को रेस ले रही थ अब वो जाग चुकी है जॉन अब उसकी खुद की स्टोरी इन दोनों को बताता है वो कहता है मैं और मेरी गर्ड्रेंड कुछ सालों पहले हम दोनों इसी गेम में थे ये एक दूसरे को मार नहीं सकते तो इनके दोनों के नेक की डिवैस एक्टिवेट हो चुके थे इन में से किसी ना किसी को तो मरना था जॉन की गर्ड्रेंड ने उस पर गोली चलाए जॉन ने फिर उसे मार ढाला मरते मरते गर्ड्रेंड की फेस पर स्माइल थी उसने जॉन को ठैंक्यू कहा इन दोनों के एक साथ फोटो है वो नोरिको को दिखाता है नोरिको कहती है कि तुम्हारी गर्ल्फेंट तुमसे बहुत प्यार करती थी उसने जान बूच कर ये सब किया जान अभी भी फिगर आउट नहीं कर पाया कि उसकी girlfriend मरते मरते उसे इतनी smile कैसे देख कर गए ये सब बाती कर रहे थे तब एक किरियामा एक लड़के को मारते मारते वहाँ पहुच गया उस लड़के को उसने मार डाला और notice किया घर में कुछ लोग है उसने घर में bomb डाला सब लोग पर गोलिया चलाए ये इन सब को मार सकता था तो नानाहरा उसको distract करने के लिए वहाँ से भागने लग गया उसने john और नोरिको को दोनों को save कर दिया नानाहरा एक जगा पर stuck हो गया किरियामा उसे मारने वाला था तब एक किरियामा की gun stuck हो गया नानाहरा का एक फ्रेंड वहाँ पहुच गया और उसने नानाहरा को बचा लिया, किरियामा अभी भी उन्हें मार सकता है, तो इन दोनों ने पानी में जम मार दिये, इसके बाद हम देख सकते हैं कि हैकर्स और उसकी टीम ने अब बॉम बना लिया है, यह वो प्लान मना रहे ह कि वो कवाड़ा के पास जाकर उन सब को मार दालेंगे, जब सुबा होती है, तो नानाहरा एक लाइट हाॉस में है, उसके पास एक लड़की है, जिसने उसे मलम पठ्टी की है, यह उसकी और एक फ्रेंड है, नानाहरा उसकी फ्रेंड को कहता है, कि नोरीगों और जौन एक सबसें प्लाइए जिससे हम सब को बचा सकता है लड़की नाना अरा को रेश्ट करने देती है और अपने दुसरी फ्रेंड्स के पास आजाती है इन लड़कियों के ग्रूप में जहर मिला देती है, बार से दुसरी फ्रेंडे आती है, रेडी खाना देखी कर वो खाने लग जाती है पॉईजन था तो बलट की उल्टयागर कर इंस्टनली वही मर जाती है अब सब और फ्रेंडस एक दुसरे बर शक करने लग गया और एक दूसरे को उन्होंने मार डाला जिस लड़की ने पॉईजन मिलाया था वो नीचे छुप गई थी और वो बच गई उसकी वज़े से उसकी इतनी सारी फ्रेंड्स मर के तो उसे बहुत पच्टाव हुआ बहार जाकर उसने खुदकुशी कर ली नानाहरा नोरिको को पसंड करता था और हमेशा से उसे अनपरोप्रयेटली बाते करता था नोबु को भी नोरिकोँ अच्छी लगती थी और उसे पसंड ने आया फिर नीचे घरता है और उसके सपने में उसका फीर नोबु आता है उस्य क्याता है इसके नोरिको का हमेशा खयाल रखना वो फिर से ऊटकर आगे चलने लगता है नोरिको और जॉन एक यह जोन डेंजर जोन में आ चुके हैं तो जल्दी से वहाँ से भागते हैं नोरिको पीछे रहे जाती है और जोन आगे निकलता है जोन नोरिको को ढूंड नहीं पाता मिच्चु को नोरिको के सामने आ जाती है उसे वह मारने वाली थी तभी कवाड़ा वहाँ पहुचता है ह उसे बचाने के लिए वह आया हुआ था मिच्शू को वहाँ से भाग जाती है और थोड़ी देर में नाना हरा नोरिकों को ढूंड लेता है इसके बाद नेकसिर में हमें हिरो की फेसे दिखाया चाता है हिरो की एक लड़की को ढूंड रहा था ये लड़की उसे मिल गए पर बहुत दरी हुई थी उसने डर कर हिरो की पर भहत सारी घोलया चलाए उसे माड डाला हिरो कि ने मरते मरते का कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता था ये सुनकर लड़की को बहुत बुरा लगता है ये बहुत रोती है कहती है कि अगर तुम मुझे पसंद करते थे तब तुम्हें मुझे बताना चाहिए था मिट्सू को भी यहाँ पहुच जाती है और इस लड़की को मार डालती है मिट्सू को हमारा बहुत ही डेंजरस क्यारेक्टर है किसी को भी मारने में उसे कोई भी गलत नहीं लगता इस तरह से क्यों है यहामें उसके एक फ्लैश बैग में पता जलता है जब वो छोटी थी तब उसकी मदर हमेशा नशे में धूत रहती थी उसके पास आकर एक आदमी गलत सी बाते कर रहा था उसे टच करने वाला था पर छोटी मिट्सुको ने उसे धक्का दे दिया स्टेल से नीचे किर कर वो आदमी वही मर गया उसका चाइल्ड होड बहुत ही हाड रहा है इसके बाद हम देखते हैं मिट्सुको और किरियामा एक दूसरे के आमने सामने आ जाते हैं यह दोनों बहुत ही टफ है एक दूसरे को भारी बढ़ते हैं पर लास्ट में किरियामा उसे मार डालता है फिसे हमें हैकर्स और उसके फ्रेंड दिखाय जाते हैं हैकर एक प्रोग्राम मनाता है और कवाडा के पूरी सिस्टम को हैक कर लेता है कवाडा और उसकी टीम को पूरी सिस्टम को शटडाउन करना पड़ता है अब इनका नेक्स प्लान है कि जो बढ़ उन्हेंने बनाया है वो कवाडे के पास लिकर जाएंगे और पूरी बिल्डिंग को उड़ा देंगे ये सब लोग जाने ही वाले थे तब ये वहाँ किरियामा पहुच जाता है हैकर के सब फ्रेंड्स को मार डालता है हैकर किरियामा को ऐसे ही जाने नहीं दे सकता जिस बॉम को उसने बनाया था इसी बॉम को एक्टिवेट करता है और ब्लास कर देता है इस बॉम की स्मोक को देखकर वहाँ पर नोरिको, नानाहरा और जॉन पहुचते हैं यहाँ पर वो देखते हैं तो किरियामा अभी भी चल रहा है बॉम की वज़े से वो अंधा हो चुका है पर फिर भी चल फिर सकता है जॉन जब किरियमे के पास जाता है तो किरियमा उससे शूट करने लगता है लास में जॉन उसे उड़ा देता है इन दोनों की जब फाइट चल रही थी तब जॉन को भी कुछ गोलिया लग गई थी इस गेम में अब सब लोग मर चुके हैं जॉन नोरिको और नानहरा यह सिर् जोचते हैं कि अब इन्हें क्या करना चाहिए जोन गयादा है कि तुम लोग बहुत ही भोले हो मेरे प्लैन के लिए तुम पर्फेक्ट थे मैं जब इस आलन्ड पर आया तभी मैंने डिसाइड किया था कि मैं यहां से जीतने वाला हूँ जोन की गोलिया चलाने की आवास फिर आलन्ड पर ही छुप जाते हैं कवाड़ा डिक्लेर करता है एक गेम अब ऑफिसले खतम हो चुका है थोड़ी दिर में हेरिकॉर्टर तक जोन पहुच जाते हैं कवाड़ा जोन को खाना पिना देता है बाकी सब लोग औरी चले जा चुके हैं सब लोग के जाने के बाद नो इस्टर वे में उससे पैर करता है तो नोरिको को बचाना चाता था नोरिको को हमेशा से प्रोटेक्टी कर रहा था जो बिस्किट नोरिको ने नानाहरा को दी थे वो कवाड़ा ने चीन लिये थे उसकी फैमिली भी उससे पैर नहीं करती थी उसे अब जीने के लिए कुछ भी बाकी नहीं रहा है, वो इनको कहता है कि मुझे मार डालो, नानाहरा उसे नहीं मार सकता, कवाड़ा अपनी गन निकालता है और नोरी को पर रखता है, नानाहरा फिर उसे मार डालता है, कवाड़ा के हाथ में जो गन थी, वो एक टॉय गन थी, गोली लग कर कवाड़ा नी वुन लेते हैं और जॉन उसे सही डारेक्ट्शन में लेकर जाता है जौन बहुत in subject're तो नानाहरा को इसी डारेक्शन में तुम steer करते रहना वो फिर नीचेगीर कर goed करता है जौन अपनी यानि कि नानाहरा जिस पर बिलीव करता है नौरिको को उसे बचाना है तो इसके लिए हमेशा वो ट्राय करते रहने वाला है यह यह मुवी एंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजेगा बहुत सारे इस तरह की मुवी ले